हेलो दोस्तों, आज के इसी वीडियो में आप सभी को बहुत बहुत स्वागत है। आज के इसी वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं chennai petroleum corporation ltd share के अबाउट में। तो आज के ट्रेडिंग सेशन में इसमें बहुत ही शानदार तेज़ी हुआ है। आज का मार्केट भी काफ़ी ज़्यादा गर्म देखने को मिला, बहुत ही अच्छा तेज़ी हुआ है। पिछले कुछ दिनों से दोस्तों मार्केट के अंदर बहुत ही अच्छा खासा तेज़ी देखने को मिल रहा है और इस स्टॉक के अंदर भी आज के ट्रेडिंग सेशन में बहुत ही शानदार तेज़ी हो चुका है। स्टॉक यहाँ पर गैप अप ओपन हुआ था, फिर उसके बाद कंटिन्यूसली दोस्तों आपको एक ही रेंज के अंदर ट्रेड करता हुआ देखने को मिलेगा। फिर उसके बाद पिछले एक महीने के अंदर बात करें, स्टॉक के अंदर गिरावट हो रहा था और अभी फिलहाल स्टॉक के अंदर अच्छा खासा तेज़ी हो रहा है। और पिछले एक साल की बात करें तो एक साल के अंदर आप देखिएगा 116% का तेज़ी है, जो कि काफ़ी अच्छा इसमें पॉजिटिविटी देखने को मिलेगा। तो ऑल टाइम का चार्ट पैटर्न अगर देखिएगा, ऑल टाइम के चार्ट पैटर्न के ऊपर काफ़ी ज़्यादा वोलेटाइल शेयर आपको देखने को मिलेगा, अप्स एंड डाउन देखने को मिलेंगे काफ़ी ज़्यादा दोस्तों, हद से ज़्यादा लाइफ टाइम पे आप देखिएगा। अगर इसी रेंज के अंदर थोड़ा सा रिमार्क कर लेते हैं, इसी रेंज के अंदर स्टॉक के अंदर एक अच्छा खासा बाइंग के लेवल देखने को मिलता है और यहाँ से सेलिंग के लेवल देखने को मिलता है, जो कि इसी लेवल के आसपास स्टॉक आने के पर यहाँ पर बिकवाली शुरुआत हो जाता है और यहाँ पर खरीदारी शुरुआत होता है। तो जैसे कि आप देखिएगा तो short term में दोस्तों स्टॉक का जो प्राइस है इसी लेवल तक आएगा। यहाँ पर अगर आपको बता दें 440 का प्राइस दोस्तों, जो कि अभी के लिए स्टॉक का प्राइस 283 पे ट्रेड कर रहा है, जो कि इसी क्रैश के अंदर स्टॉक के अंदर जो गिरावट हुआ था, तो अभी के लिए स्टॉक के अंदर जो short term का target होगा 440, तो लगभग 400 का प्राइस जो है दोस्तों इसमें short term के लिए देखने को मिल जाएंगे। फिर उसके बाद इसी रेंज को जब स्टॉक ब्रेकआउट देगा, फिर उसके बाद एक अच्छा खासा तेजी देखने को मिलेगा। लेकिन उससे पहले दोस्तों short term के लिए स्टॉक के ऊपर आप कंसिडर कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा शेयर है। मिड कैप कंपनी है दोस्तों, मिड कैप कंपनी के अंदर आपको तो पता है बहुत ही ज़्यादा वोलेटाइल, बहुत ही ज़्यादा फ्लक्चुएशन, तो ऐसे कंपनी आपको लॉन्ग टर्म के लिए ना सही short term के लिए एक अच्छा खासा रिटर्न कमा के दे सकते हैं। तो अभी के लिए स्टॉक तो इसी रेंज के अंदर नहीं आएगा, जो कि इसमें आने पर दोस्तों थोड़ा सा टाइम लग सकता है। जैसे कि आप देखोगे यहाँ पर यहाँ जो तेज़ी हुआ था और यहाँ पर जो गिरावट हुआ, कम से कम इसमें जो तेज़ी और गिरावट इसमें दो साल का वक्त चाहिए, जो कि अभी के लिए जो तेज़ी हो रहा है इसी लेवल तक आने में एक साल तो ज़रूर लगेंगे और उसी के बीच में आपको एक अच्छा खासा रिटर्न देखने को मिल सकता है। तो फंडामेंटली भी दोस्तों कंपनी ठीक ठाक है, अच्छा है और बिजनेस भी कंपनी का अच्छा है, तो उसके ऊपर दोस्तों आपको आगे दिखाएंगे। और उससे पहले अगर ये चैनल पर आप फर्स्ट टाइम विजिट किए हो तो प्लीज़ ये चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक comment शेयर जरूर कर लीजिएगा। तो फिलहाल दोस्तों आगे बढ़ते हैं, फंडामेंटल के ऊपर देख लेते हैं। तो जैसे कि दोस्तों ये कंपनी क्रूड ऑयल का रिफाइनिंग के बिजनेस में जुड़ा हुआ है और उसी के साथ वेरियस पेट्रोलियम प्रोडक्ट का सप्लाई करता है और सेल ऑफ लुब्रिकेंट और ऑयल एडिटिव्स ये सब प्रोडक्ट का मैन्युफैक्चरिंग करता है। बिजनेस कंपनी का बहुत ही अच्छा है, शानदार है।
और रेवेन्यू की अगर बात करें, हाई स्पीड डीजल से कंपनी को 45 परसेंट का रेवेन्यू जनरेट होता है और मोटर स्पिरिट से 11 परसेंट का रेवेन्यू और हैवी एंड से 11 परसेंट का रेवेन्यू और उसी के साथ ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन फ्लूइड का 10 परसेंट और नाप्था इसमें 10 परसेंट और अदर वैल्यू एडेड प्रोडक्ट से 14 परसेंट का रेवेन्यू जनरेट होता है। तो कंपनी का जो फंडामेंटल है यहाँ पर आपको ठीक ठाक देखने को मिलेगा। और रिफाइनरी की अगर बात करें, तमिलनाडु के अंदर आपको इनका रिफाइनरी प्लांट देखने को मिलेगा, जो कि कैपेसिटी के हिसाब से बहुत ही शानदार है, 11.11 जो कि मैट्रिक टन पर आनम पे मनाली रिफाइनरी। और उसके बाद कावेरी बेसिन रिफाइनरी जो कि वन मैट्रिक टन पर आनम, इसमें बहुत ही शानदार कैपेसिटी है। और न्यू रिफाइनरी भी कंपनी लगवाने वाला है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो उसके बाद मार्केट वैल्यूएशन की अगर बात करें दोस्तों, जैसे कि आपको बता चुके हैं, मिड कैप कंपनी के अंदर जाता है फोर थाउजेंड के आसपास यहाँ पर मार्केट वैल्यूएशन है। इसी गिरावट के अंदर दोस्तों इनका मार्केट वैल्यूएशन डाउन आ चुका है, नहीं तो फाइव थाउजेंड करोड़ के ऊपर था। अभी फिफ्टी टू वीक की हाई से दोस्तों स्टॉक काफ़ी ज़्यादा नीचे मिल रहा है, जो कि फिफ्टी टू वीक के अंदर भी अच्छा खासा तेजी हुआ था। और अभी के टाइम पे स्टॉक का पी की अगर बात करें थ्री पॉइंट टू थ्री और इंडस्ट्री के पी का आप देख सकते हैं, इंडस्ट्री का पी यहाँ पर फोर पॉइंट फोर सिक्स। तो यहाँ पर स्टॉक का पी जो है काफ़ी ज़्यादा अंडर वैल्यूड में मिल रहा है, तो इसका ऊपर दोस्तों आप ज़रूर कंसिडर कर सकते हैं। जैसे कि आर ओ सी आर भी देखिएगा, इसमें बहुत ही शानदार है, nineteen percent, fifty five percent. और इंट्रिंसिक वैल्यू की अगर बात करें सिक्स हंड्रेड सिक्सटी एट, तो यहाँ पर इंट्रिंसिक वैल्यू के आसपास तो स्टॉक का प्राइस जो है आगे आने वाले दिनों में बहुत ही ज़रूर एक बार जा सकता है। तो आप समझ सकते हो रिजर्व मनी भी कंपनी के पास अच्छा खासा है। और डेट मनी की अगर बात करें तो डेट मनी यहाँ पर नाइन थाउजेंड करोड़ के आसपास है। तो फिलहाल यहाँ पर दोस्तों डेट मनी थोड़ा सा हाई है और प्लेज परसेंटेज भी जीरो है। और उसके बाद फाइनेंशियल स्टेटस की अगर बात करें तो फाइनेंशियल स्टेटस आप देख सकते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस में इसी क्वार्टर के अंदर अच्छा खासा सेल्स किया था कंपनी, जो कि पिछले क्वार्टर से लगभग डबल किया था। और नेट प्रॉफिट की बात करें तो नेट प्रॉफिट भी बहुत ही शानदार किया था, लगभग वन थाउजेंड करोड़ के आसपास किया था। और ओ पी एम भी कंपनी का इंक्रीजमेंट हुआ था इसी क्वार्टर के अंदर, देख सकते हैं फाइव परसेंट टेन परसेंट हो चुका था। तो फाइनेंशियल स्टेटस आपको बहुत ही शानदार देखने को मिलेगा। और ईयर ऑन ईयर बेसिस में भी जो सेल्स ग्रोथ है बहुत ही शानदार तेजी हुआ है, लगभग डबल आपको देखने को मिलेगा। और नेट प्रॉफिट की बात करें पिछले साल से दोस्तों बहुत ही शानदार तेजी हुआ है, लगभग फाइव एक्स सिक्स एक्स इसमें तेजी हुआ है। पिछले साल से अगर कंपेयर करोगे इनका जो नेट प्रॉफिट है बहुत ही शानदार तेजी हुआ है, जबकि पिछले दो साल बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव में था, बहुत ही बड़े बड़े लॉस किया था। यहाँ पर आप देख सकते हैं पिछले एक साल के अंदर सेल्स ग्रोथ और प्रॉफिट ग्रोथ में कितना तेज़ी देखने को मिला है, 95 परसेंट, फोर हंड्रेड सिक्सटी फाइव परसेंट। तो बहुत ही अच्छा कंपनी है दोस्तों, फाइनेंशियल स्टेटस के ऊपर बहुत ही शानदार है। और आगे के जो क्वार्टर रहेगा दोस्तों क्यू वन का रिजल्ट, उसमें अगर कंपनी अच्छा खासा परफॉर्मेंस कर लेता है फिर भी इस स्टॉक का जो प्राइस है एक अच्छा खासा रेंज तक जाता हुआ देखने को मिलेगा। और शेयर होल्डिंग पैटर्न भी आप देख सकते हैं, इसमें प्रमोटर का होल्डिंग आपको स्टेबली देखने को मिलेगा, सिक्सटी सेवन परसेंट का होल्डिंग इसमें बहुत ही लंबे टाइम से आपको देखने को मिलेगा। और एफआईआई जो है काफ़ी ज़्यादा बुलिश में है, इसीलिए तो अपना स्टेक को इंक्रीजमेंट कर रहे हैं। और डीआईआई थोड़ा बेरिश में है, इसीलिए अपने स्टेक को डिक्रीजमेंट कर रहे हैं। तो फंडामेंटली दोस्तों कंपनी बहुत ही अच्छा है, बेहतरीन है। अभी के प्राइस के ऊपर भी आप ज़रूर कंसीडर कर सकते हैं, जो कि आगे आने वाले दिनों में इन द short term में दोस्तों एक अच्छा खासा target आपको दे सकता है। टेक्निकली अगर देखा जाए स्टॉक यहाँ पर रिवर्सल ले चुका है, फिफ्टी डे मूविंग एवरेज से स्टॉक रिवर्सल ले चुका है। तो short term में जो कि आपको बता चुके हैं फोर हंड्रेड का प्राइस जरूर दिखा सकता है, उसके ऊपर आपको जरूर कंसिडर करना चाहिए। तो थ्री हंड्रेड के लेवल दोस्तों और फोर हंड्रेड का लेवल कम से कम आपको वन हंड्रेड पॉइंट का आपको target मिल जाएगा। तो short term के लिए दोस्तों, और उसी के साथ यहाँ पर आप देखिएगा स्टॉप लॉस जरूर यूज करें, काफ़ी ज़्यादा वोलेटाइल स्टॉक है। तो आज के वीडियो में दोस्तों इतना ही, और वीडियो में दी गई जानकारी सिर्फ आपके educational पर्पजेज के लिए थे। और कोई भी एक्टिविटी करने से पहले आप भी अपने तरफ से अच्छे से एनालिसिस कर लीजिए और आपके financial advisor से कंसल्ट कर लीजिए। तो मिलते हैं और एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।